Hi friend, this is Asim from Campus Law Centre, Faculty of Law, University of Delhi. आज मैं Professional Ethics के landmark case Prospective Publication versus State of Maharashtra 1970 के केस को डिस्कस करूंगा, जो fair criticism of judicial act पे बेस्ड है। तो चलिए सबसे पहले अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। चलिए सबसे पहले ब्रीफ फैक्ट पे आते हैं। इस केस के ब्रीफ फैक्ट ये है कि 1960 के आसपास के दशक में एक डिफेमेशन सूट फाइल किया जाता है कृष्ण राज के द्वारा। पूरा नाम है इनका कृष्ण राज ठाकरसे। और ये जो डिफेमेशन सूट फाइल किया जाता है वो प्रोमिनेंट बॉम्बे टेबलॉइड के अगेंस्ट में सूट फाइल किया जाता है और डैमेज के रूप में 3 लाख रुपए की डिमांड की जाती है। और इस केस की जो हियरिंग है वो जस्टिस वी एम तारकुंडे करते हैं। और जब हियरिंग करते हैं तो डिफेमेशन केस को एक्सेप्ट करते हुए 3 लाख रुपये जो है कृष्णराज ठाकरसे को अलाउड कर देते हैं। यानी कि जो प्रोमिनेंट बॉम्बे टेबलॉइड ब्लिज है वो केस हार जाती है और कृष्णराज ठाकरसे जो है वो केस जीत जाते हैं। इसके कुछ दिनों के बाद क्या होता है कि एक आर्टिकल में ये पब्लिश किया जाता है कि जस्टिस तारकुंडे जो के जो क्लोज रिलेटिव हैं उनको लार्ज अमाउंट ऑफ लोन जो है बैंक ऑफ इंडिया से मिला है, जिसके डायरेक्टर जो हैं ठाकरसे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो जजमेंट पास किया गया था ठाकरसे के फेवर में, वो जजमेंट कहीं ना कहीं प्री जुडिशियल है, या फिर समझिए कि एक तरह से लोन के बदले में उन्होंने ठाकरसे के फेवर में अपना फैसला सुना दिया है। जब ये न्यूज़ पब्लिश होती है तो एक पिटिशन फाइल किया जाता है बम्बई हाई कोर्ट में और कहा जाता है कि ये जो आर्टिकल पब्लिश हुआ है, इस आर्टिकल के पब्लिश होने से कोर्ट का ग्रोस कंटेम्प्ट हुआ है और साथ ही साथ मिस्टर जस्टिस तारकुंडे के का भी अवमानना किया गया है, उनका भी कंटेम्प्ट हुआ है। तो जो बम्बई हाई कोर्ट होती है वो इस पिटिशन को एक्सेप्ट करती है और जो एरिव्ड पर्सन होते हैं, यानी कि जिन लोगों ने आर्टिकल को पब्लिश किया था, उनको सिंपल इम्प्रिजनमेंट की सज़ा सुनाते हैं एक महीने के लिए और साथ ही साथ एक हज़ार रुपये का फ़ाइन भी इम्पोज करते हैं। और कहा जाता है कि अगर आप फ़ाइन नहीं दीजिएगा तो एक महीने का जो इम्प्रिजनमेंट और आपको दिया जाएगा। उसके बाद क्या होता है कि जो अपीलेंट है, यानी कि जो न्यूज़ को पब्लिश किए थे, वो लोग सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करते हैं और अपना कंटेंशन ये देते हैं कि हमने फेयर क्रिटिसिज्म किया है और fair criticism of judicial act जो है Contempt of Court के अंतर्गत नहीं आता है, section 5 of the Contempt of Court Act 1971। तो इस केस का इशू ये है कि whether it was a fair criticism and whether appellant is guilty of contempt of court, यानी कि क्या ये जो क्रिटिसिज्म किया गया था वो फेयर क्रिटिसिज्म था या नहीं, या अपीलेंट ने Contempt of Court किया है। तो अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे। सुप्रीम कोर्ट कहती है it is open to anyone to impress fair, reasonable and legitimate criticism of any act or conduct of a judge in his judicial capacity. कहने का मतलब ये है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी जज के किसी भी वर्डिक्ट का फेयर क्रिटिसिज्म कर सकता है, ये पूरी तरह से लेजिटिमेट है, यानी कि ये पूरी तरह से लॉ में अलाउड है। लेकिन वर्तमान में जो प्रेजेंट केस में अगर देखा जाए तो प्रेजेंट केस में जो एलिगेशन लगाया गया है वो एलिगेशन फेयर नहीं है, कि किसी भी तरह से रीजनेबल नहीं है, और इस आर्टिकल के पब्लिकेशन से सामान्य जनता पर ये प्रभाव जा रहा है कि जज ने लैक ऑफ ऑनेस्टी के, के साथ अपना वर्डिक्ट सुनाया है, यानी डिफेमेशन का जो केस की हियरिंग की गई है जस्टिस के द्वारा उसमें लैक ऑफ ऑनेस्टी थी। इसलिए प्रेजेंट केस में सुप्रीम कोर्ट जो है वो Contempt of Court के द्वारा, Contempt of Court जो बम्बई हाई कोर्ट ने एग्री किया था उससे अपहोल्ड करती है और कहती है कि अपीलेंट ने, यानी कि जो पब्लिशर्स थे उन्होंने Contempt of Court किया है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और अगर आपको इस केस से रिलेटेड Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप मैसेज करें, मैं आपको Pdf मुहैया करवा दूंगा। Thank you so much.